तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का Cars WEDNESDAY के एक और एपिसोड में, कमाल धमाल एपिसोड में, क्योंकि आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं M G Z S E V की। तो दोस्तों MG ZS कुछ इस तरीके से दिखती है और मुझे पता है कि इसे मार्केट में आए हुए काफ़ी थोड़ा सा टाइम हो चुका है, लेकिन <laughs> हम फिर भी वीडियो बना रहे हैं। तो इसमें जो हमें पहले पावर ट्रेन की हम बात कर लेते हैं तो सिंगल इलेक्ट्रिक मोटर के साथ ये कार हमें देखने को मिलती है with automatic transmission. MG ZS EV एक फाइव सीटर कार है जो कि 17 इंच अलॉय व्हील्स के साथ आती है, 8 inch touch screen infotainment system with Android Auto as well as Apple CarPlay के साथ आती है। और दोस्तों इसमें जो है वो हमें पैनोरामिक का सनरूफ भी देखने को मिलता है। इलेक्ट्रिक मोटर के परफॉर्मेंस के बारे में अगर हम बात करें तो ये वन फोर्टी बी एच पी की हॉर्स पावर हमें जनरेट करके दे देता है और थ्री फिफ्टी एन एम का टॉर्क भी हमें आउटपुट में देता है। 470 लीटर का ये बूट स्पेस हमें प्रोवाइड कर देती है MG की ZS EV, जो कि काफ़ी अच्छा आ, मतलब बूट स्पेस बोल सकते हैं हम इसका इसके सेगमेंट के कैटेगरी में। अदर फीचर्स की अगर हम बात करें तो power steering, power windows, A B S, dual front airbags, alloy wheels, multi function steering या फिर <laughs> multi functional steering wheel, engine start stop button, जो कि इंजन नहीं है दोस्तों इसमें, तो सिर्फ ये एक स्विच की तरह हम बोल सकते हैं जो कि इलेक्ट्रिक मोटर को पावर ऑन ऑफ कर सकता है। और ये जो है कार सपोर्ट्स फास्ट चार्जिंग भी करते और 44.5 किलो वाट आवर की बैटरी कैपेसिटी इसमें देखने को मिलती है। इलेक्ट्रिक मोटर की हम फिर से अगर बात करें तो ये एक three phase permanent magnet synchronous motor. Full charge में इसकी जो क्लेम्ड रेंज है दोस्तों वो है 419 किलोमीटर की। Front as well as rear में हमें इसमें डिस्क ब्रेक्स जो है वो देखने को मिलते हैं और जीरो टू हंड्रेड किलोमीटर के परफॉर्मेंस की बात करें तो 8.5 सेकंड्स में जीरो टू हंड्रेड टच हो जाता है। एडिशनल फीचर्स की अगर हम बात करें तो rear parking sensors, keyless entry, electric adjustable front seats, front and rear fog lights as well, rain sensing wipers, rear spoiler, large sunroof, जो कि पहले ही मैंने बता चुका हूँ कि इसमें पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलता है। तो ये थे इसके कुछ एडिशनल फीचर्स। अब सेफ्टी फीचर्स की अगर हम बात करें तो A B S, brake assist, central locking, child safety locks, anti theft alarm, up to six airbags, seat belt warning, tyre pressure monitoring system, engine immobiliser, E B D, E S C, follow me headlamps, speed alert, ISOFIX child mounts, hill descent and hill assist, 360 degree camera view, I smart का E V two point O connected car features और एक्सेट्रा हमें इतने सारे सेफ्टी फीचर्स इसमें देखने को मिलते हैं। अब अगर हम कलर वेरिएंट्स की ओर बढ़े तो इसमें सिर्फ तीन कलर वेरिएंट्स हमें देखने को मिलते हैं, जो कि है करंट रेड, फेरिस वाइट और कॉफे कॉफेजन ब्लू। ब्लू है, यही बेसिकली समझ लो, क्योंकि काफ़ी टफ ये लोग नाम भी रख देते। होता सिर्फ ब्लू या लाइट ब्लू है, लेकिन थोड़ा बहुत इधर उधर चेंज करके मार्केट में कंपटीशन क्रिएट कर देते। अब बढ़ते हैं हमारे सबसे मेन सेक्शन पे, जो कि pros as well as cons. तो सबसे पहले दोस्तों प्रोज की बात कर लेते हैं तो good range in a single full full charge, जो कि 419 किलोमीटर की। तो सिंगल फुल चार्ज में ये जो है अभी तक काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर देते हैं दोस्तों 419 किलोमीटर। वैसे क्लेम किया हुआ कभी कभी किलोमीटर्स जो है वो कभी कभी कम भी दे देता है, लेकिन फिर भी अगर हम साढ़े तीन सौ या पौने चार सौ किलोमीटर भी पकड़ के चले तो भी ये काफ़ी अच्छी सी रेंज है, जो कि daily city to city drive में तो काफ़ी काम आएगी। अगर थोड़ी बहुत लॉन्ग जर्नी करना चाहते हो तो पहले ही आपको जो है वो चार्जिंग स्टेशंस ढूँढने पड़ सकते और मल्टीपल चार्जिंग ऑप्शंस भी ये कार दे देते हैं, जो कि इसका अगला प्रो पॉइंट है, प्रो पॉइंट। आई मीन ये आप घर से भी चार्ज कर सकते हो, घर के सॉकेट से, या फिर जो फास्ट चार्जर्स के ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं काफ़ी सारे पेट्रोल पंप्स पे, उसी से भी आप मतलब उस पे से भी आप चार्ज कर सकते हो। और जो अगला पॉइंट है प्रोस का दोस्तों, वो है रिस्पॉन्सिव ड्राइव ट्रेन है इसका। आई I mean mean, जो इनिशियल आपको पुश बैक मिलता है सीट में पंजा दबाते ही <laughs> अब रेस जो करते हो, मतलब इनिशियल आइस कार से अगर कंपैरिजन किया ही जाए इलेक्ट्रिक कार्स का, तो काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस इलेक्ट्रिक कार्स का निकल के आता है अगर अच्छे से जो है वो ईएससी को ट्यून भी किया जाए। तो दोस्तों ये कार जो है ये ऑलमोस्ट नॉन पॉल्यूटिंग कार है और वे टूवर्ड्स ग्रीन एनर्जी हम इसे बोल सकते हैं। और मैं इसे ऑलमोस्ट इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो मेंटेनेंस के वक्त जो बैटरी डिस्पोजल का जब वक्त आएगा इसका सात आठ साल के बाद, तो बैटरी डिस्पोज किस तरीके से किया जाएगा ग्रीनर वेस मतलब इम्प्लीमेंट करके, तो ये अभी तो देखना पड़ेगा। इसलिए मैं ऑलमोस्ट बोल रहा हूँ क्योंकि इलेक्ट्रिक कार्स को तो अभी अभी एरा स्टार्ट होने वाला है। और अब बढ़ते हैं दोस्तों सबसे मेन सेक्शन पे, फिर से कॉन्स पे। तो इंटीरियर्स could be better, यानी कि इंटीरियर्स और थोड़े से अच्छे हो सकते थे डैशबोर्ड वगैरह को मिला के। और रियर में जो इसमें एसी वेंट्स नहीं देखने को मिलता, जबकि भाई काफ़ी सारे कार्स में इतने प्राइस पॉइंट में आराम से रियर एसी वेंट्स भी देखने को मिलते हैं, लेकिन इतने प्राइस पॉइंट में इस कार में रियर एसी वेंट्स ना मिलना थोड़ा टेंशन की बात है कि, कि काफ़ी <laughs> लोगों को ये जो ये थोड़ा कन्फ्यूजन में भी डाल सकता है कि कार का डिसीजन लेते हो। ऑल्दो ये इतना बड़ा ब्रेकिंग पॉइंट नहीं है, ये पूरा का पूरा डिपेंड करता है कितना आपकी कार जो है वो कूल कर पा रही है कैबिन को, भले रियर में दो या आगे दो सिर्फ, लेकिन फट से कूल करना चाहिए कार ने, वो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। और आगे बढ़ते हम तो इसके डिज़ाइनिंग पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों ये जो है ये नॉर्मली अब हमारी जो पेट्रोल डीजल की कार होती है तो उसी की तरह दिखाई देते हैं, यानी कि फ्यूचरिस्टिक का कलर थीम वगैरह इसमें कुछ प्ले नहीं किया गया है, जैसे टाटा नेक्सॉन की ईवी में किया गया है, जो कि ईवी में हमें एक ब्लू इलेक्ट्रिक ब्लू कलर का जो है वो लाइन रनिंग हुए ऑल द वे वो कार पे दिखाई देती है। लेकिन M G Z S E V का सिर्फ ग्रीन कलर का नंबर प्लेट आप देख के इसे पहचान पाओगे कि ये जो है ये इलेक्ट्रिक कार है, और पीछे जो बैजिंग होगी उसकी ऑल द वे. और इसमें थोड़ा सा कलर प्ले किया जा सकता था, लेकिन ये अपने अपने पर्सनल टेस्ट पे दोस्तों काफ़ी सारे लोगों को जो है वो सिंपलिस्टिक डिज़ाइन पसंद आएगी और काफ़ी सारे लोगों को थोड़ा सा हटके, तो इसमें मैं कोई राय नहीं रखना चाहूँगा। और दोस्तों इसका जो चार्जिंग नॉर्मली टाइम है, जो कि हम होम सॉकेट से इसे अगर चार्ज करना चाहें तो सिक्स टू एट आवर्स आराम से ले लेती है ज़ीरो टू हंड्रेड होने में। तो हो सकता है आप अगर कहीं पे जा रहे हो ट्रिप पे तो आप घर पे आई मीन होटल पे या फिर पहुंच गए हो सपोज सपोज़ तो वहाँ पे आप रात भर इसे चार्ज कर सकते हो तो वो काफ़ी सारा रिलायबल होगा। लेकिन अगर आपको काफ़ी सारे लॉन्ग टूर्स पे जाना है नॉन स्टॉप तो ये कार जो थोड़ा सा दिक्कत क्रिएट कर सकती है। अगेन जब तक चार्जिंग स्टेशंस बन नहीं जाते तब तक आपको भी कुछ आइडिया नहीं लग पाएगा कि कितना टाइम हम कवर कर सकते हैं इतने सारे लॉन्ग जर्नी के लिए एक इलेक्ट्रिक कार से। और रिलायबिलिटी भी इसका एक थोड़ा सा बड़ा इशू है दोस्तों। आई I mean mean, सवाल उठता है रिलायबिलिटी पे कि इलेक्ट्रिक कार्स अभी कितनी रिलायबल है क्योंकि अभी अभी मार्केट में ये गेन करना स्टार्ट किए है अपना जो बढ़ा हुआ है <laughs> क्या बोलूँ अभी मैं मार्केट में जो है वो अपना लीड हासिल करना चाह रही है इलेक्ट्रिक कार्स। तो रिलायबिलिटी एक देखना पड़ेगा पॉइंट ऑफ व्यू से कि इसका जो सर्विस मेंटेनेंस रहता रहता है एनुअल मेंटेनेंस वो भले ही कम हो लेकिन जब बैटरी की बात आती है अब ज़रूरी नहीं कि हर एक कार में जो है बैटरी आठ साल सात साल तक चले किसी किसी कार में डेढ़ साल में भी ख़राब होने का चांसेस है। तो उस वक्त उस कस्टमर को आई I mean mean, कैसा ट्रीट किया जाता है कंपनी की ओर से सर्विस सेंटर की ओर से तो वो देखने की एक बात हो सकती है। तो दोस्तों फ़िलहाल के वीडियो में बस आई I mean इतना ही था M G Z S E V के बारे में। अगर आपके पास कोई और नए कार का सजेशन हो तो कमेंट करना मत भूलिएगा और कुछ और टॉपिक्स आपको चाहिए कि भाई इस टॉपिक पे भी वीडियो बना दे तो feel free to comment that. और वीडियो अच्छा लगा तो डिसलाइक मत करना, लाइक करना। और जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है उनके लिए बहुत बहुत thank you. जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अगली बार कर देना, कोई बड़ी बात नहीं। तब तक के लिए बाय बाय।